आपको बताएं कि इस वक्त चल रही है वोटिंग, दूसरे चरण की वोटिंग चल रही है। मध्य प्रदेश की छह सीटों पर वोटिंग हो रही है, जिसमें रीवा, सतना, टीकमगढ़, खजुराहो, नर्मदापुरम और दमोह की सीट शामिल है। वहीं छत्तीसगढ़ की अगर बात कर ली जाए तो छत्तीसगढ़ में इस वक्त तीन बजने वाले हैं और छत्तीसगढ़ में कुछ नक्सल प्रभावित इलाके जो हैं वहां पर वोटिंग जो है तीन बजे तक थी तो वो समाप्त हो चुकी है। जो मतदाता कतार में खड़े हुए हैं वो अपने मताधिकार का इस्तेमाल कर पाएंगे। कांकेर के अलावा राजनांदगांव का भी कुछ नक्सल प्रभावित क्षेत्र पड़ता है, वहां पर भी तीन बजे तक का वोटिंग का समय रखा गया था। इसके अलावा महासमुंद में वोटिंग चल रही है, शाम छह बजे तक वोटिंग चलती रहेगी। कांकेर से बड़ी खबर इस वक्त आपको बता दें, नक्सल प्रभावित इलाकों में मतदान हो रहा है। चार विधानसभा में तीन बजे तक वोटिंग है और तीन बजे का समय जो है हो चुका है, तीन बज चुकी है और कांकेर अंतागढ़ में तीन बजे तक ही वोटिंग रखी गई है। भानु प्रतापपुर और केशकाल में भी तीन बजे तक का वोटिंग है। बालौद, गुंडरदेही, डोंडी लोहारा में छह बजे तक मतदान होगा। सिहावा नगरी में भी छह बजे तक वोटिंग रखी गई है। तो ये समय तय कर दिया गया है और तीन बजे का वक्त बिल्कुल करीब है और ऐसे में जो मतदाता तीन बजे के पहले अंदर पहुंच जाएंगे, पोलिंग सेंटर पर पहुंच जाएंगे, वो अपने मताधिकार का इस्तेमाल कर पाएंगे, उनको टोकन बांट दिए जाएंगे और टोकन बांटने की संभवतः जो प्रक्रिया है वो भी बस कुछ ही देर में शुरू होने वाली है। कहाँ कितने उम्मीदवार हैं ये आप देख रहे हैं, कहाँ किसके बीच मुकाबला है ये भी आप देख रहे हैं। टीकमगढ़ की बात करें तो वीरेंद्र कुमार जो हैं उनके उनका पंकज अहिरवार congress के जो उम्मीदवार हैं उनसा उनसे मुकाबला है। लगातार वे वीरेंद्र खटीक जो हैं, वीरेंद्र कुमार खटीक, वे लगातार चुने जाते रहे हैं। जनता ने भरोसा जताया, लेकिन इस बार क्या जनता का फैसला है वो जनता ईवीएम में कैद कर रही है। कांकेर की अगर बात करें तो नक्सल क्षेत्र में कुछ नक्सल प्रभावित इलाके जो हैं वहां पर सुरक्षा के मद्देनजर तीन बजे तक का वोटिंग का समय रखा गया था और भानु प्रतापपुर केशकाल में तीन बजे तक वोटिंग रखी गई है। अजय गंगवानी साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं congress से और पंकज चतुर्वेदी साहब हमारे साथ bjp से जुड़े हुए हैं। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले पंकज जी, मैं आप ही के पास आ रहा हूं। वोटिंग अच्छी हो रही है, पिछली बार से भी अच्छी हो रही है। पिछली बार की वोटिंग पैटर्न को देखकर आ, कहा गया कि bjp बड़ी टेंस हो गई थी, चिंता में आ गई थी और इसीलिए बार बार bjp और सबको ये करना चाहिए कि वोटिंग ज्यादा से ज्यादा हो, इसकी अपील करना चाहिए। हम भी कर रहे हैं। अट्ठासी सीटों पर आ, पूरे देश भर से जो खबर आ रही है वोटिंग अच्छी हो रही है और मध्य प्रदेश में भी अभी वोटिंग परसेंटेज जो एक बजे तक आया वो अच्छा हो रहा है। क्या कहेंगे?
देखिए मित्र, भारतीय जनता पार्टी पहले चरण के बाद और सातवें चरण तक बहुत निश्चिंत और आश्वस्त है कि नरेंद्र मोदी जी की गारंटी के आधार पर जनता जनार्दन की कृपा भारतीय जनता पार्टी के साथ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जिस प्रकार का वातावरण देश में प्रतिपक्षी इंडी गठबंधन के लोगों ने बनाया, जिस प्रकार ये गठबंधन तुष्टीकरण पर और गरीबों के साथ, आम आदमी के साथ लूट करने पर आमादा है, ऐसी मिसाल देश के लोकतंत्र ने कभी नहीं देखी।
हम्म। हम्म।
आपने तुष्टीकरण के लिए बाकी सब जगह के ओबीसी के आरक्षण में आपने वोट बैंक विशेष को आरक्षण के दर्जे में शामिल कर दिया, जैसा कर्नाटक में किया।
हम्म। हम्म।
आज मेरे मध्य प्रदेश के यादव, पाल, गुर्जर, लोधी, बघेल, कुशवाहा, इनके आरक्षण को छीनने का अधिकार किसने दिया congress पार्टी को?
हम्म। हम्म।
क्या आप अपने चहेते वोट बैंक को उपकृत करने के लिए ओबीसी में सबको शामिल कर दो? ऐसे लोग जो इनके चहेते वोट बैंक की अगड़ी जाति में, वो ओबीसी में।
हम्म।
जब भी मोदी जी मंगलसूत्र लूटने के मैनिफेस्टो की बात करते थे तो पूरी congress चिल्लाती थी कि देश के प्रधानमंत्री जी असत्य कथन कर रहे हैं।
हम्म।
अब फिर अंकल सैम ने स्वीकृति की मोहर लगा दी, संपत्ति का जो विरासत कानून है, संपत्ति लूटने की योजना, और सबको छोड़ दीजिए मित्र।
हम्म। हम्म।
rahul gandhi जी ने स्वयं कहा था congress के घोषणा पत्र के अवसर पर कि हम संपत्ति का सर्वे कराएंगे।
हम्म।
क्या rahul gandhi को झूठ मान लें?
हम्म।
ये सच्चर कमेटी अपने सर्वे में लिखते हैं हम सिफारिशें लागू करेंगे। इनका सर्वे 1936 के मुस्लिम लीग के घोषणा पत्र के समान है 2024 में, जो बात करती है हम कि हम पर्सनल लॉ को प्रोटेक्ट करेंगे, बहुसंख्यकवाद की बजाय अल्पसंख्यकवाद को बढ़ावा देंगे, स्पेशल स्टेटस देंगे अपने वोट बैंक विशेष विशेष को। अरे शर्म आना चाहिए भाई यार, क्यों क्यों उनको अलग करते हो देश से?
हम्म।
सब एक है, सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास। विकास की बात करिए ना, पिछले 10 साल में भारत की स्थिति में क्या सुधार हुआ, चाहे इकोनॉमी की बात करें, रोडवेज की बात करें, वाटरवेज की बात करें, रेलवेज की बात करें, मानव संसाधन, school, college, medical college facilities, Bharat का मान सम्मान, रक्षा के क्षेत्र के विषय, हर जगह हम तो तैयार हैं बातचीत करने को। और फिर प्रधानमंत्री जी की आलोचना करते हो आप, जबकि आपकी रग रग में तुष्टिकरण भरा हुआ है, परिवारवादी भ्रष्टाचार करने वाली पार्टी है, और अब आप लोगों की संपत्ति छीनना चाहते हो।
हम्म। हम्म।
अरे कोई गांधी परिवार की, नेशनल हेराल्ड की संपत्ति थोड़ी है भाई साहब, ये 50 लाख में 5,000 करोड़ का माल आप हजम कर लो आप, जिसके लिए आज आप बेल पर हो। तो ये सब मुद्दे हैं और आज देश के मतदाता
ये मुद्दे हैं, ये मुद्दे हैं, ये मुद्दे हैं, ठीक है, ये मुद्दे हैं। मतलब जिसकी बात आप कर रहे थे वो मुद्दा है ही नहीं, यही मुद्दे हैं आप जो गिना रहे हैं। ठीक है, अगर ये मुद्दे हैं, ये मुद्दे हैं पंकज जी, बिल्कुल सुनिए तो सही, सुनिए तो सही, ये मुद्दे हैं तो हम इसका जवाब congress से भी लेंगे, क्योंकि आप ये कहते हैं कि मुस्लिम लीग की इसमें छाप नजर आती है, आप ये कहते हैं ये संपत्ति छीन रहे हैं, आप ये कहते हैं कि ये मंगलसूत्र तक छीन लेंगे, तो फिर इसका जवाब लेना बहुत जरूरी है।
नहीं, नहीं सर।
जो दर्शक नहीं आऊंगा मैं आपके पास, अब आपकी बात हो गई। नहीं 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 सर, नहीं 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 नहीं, प्लीज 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 प्लीज, मैं आऊंगा, मैं आऊंगा आपके पास, मैं आऊंगा आपके पास, मैं आऊंगा आपके पास। अजय गंगवानी साहब जवाब दीजिए, बहुत गंभीर आरोप लग रहे हैं और एक एक करके शांति से जवाब दीजिएगा। जो लोग हमें सुन रहे हैं, हम जो चर्चा कर रहे हैं, लोगों तक सही बात बिल्कुल पहुंचनी जरूरी है।
देखिए, बहुत संवेदनशील बात मेरे पंकज चतुर्वेदी रख रहे हैं। क्या मेरे मित्र ये बात को स्वीकार कर रहे हैं कि जो सौ दिन में महंगाई है वो मुद्दा नहीं है, पैंतालीस साल का जो बेरोजगारी का रिकॉर्ड टूटता है वो मुद्दा नहीं है, आर्थिक असमानता जो इनके दस सालों में चरम पे है, किसान की आय सत्ताईस रुपए प्रतिदिन, इनके पूंजीपति मित्र की आय सोलह सौ करोड़ प्रतिदिन, क्या ये मुद्दा नहीं है? आज देश के पूंजीपतियों का सोलह लाख करोड़ लोन माफ कर देते हैं, ये सोलह लाख करोड़ से
लेकिन ओबीसी का आरक्षण में आप किसी और को बांट दे रहे हैं भाई, ये मुद्दा तो है ना। अगर पूछा जाएगा तो इसका जवाब पहले देना पड़ेगा आपको।
जी जी देखिए, मेरा निवेदन है आपके जो प्रश्न हो, मैं एक एक प्रश्न, आपने खुद ही बोला कि शांति से मेरे प्रश्नों का जवाब दीजिए, मुझे तीन मिनट दीजिए, दूध का दूध और पानी का पानी होगा। चलिए, आप अगर ओबीसी पे आ रहे हो तो मैं वहीं से शुरू कर लेता हूं।
हाँ,
सबसे महत्वपूर्ण है, आज माननीय मोदी जी ने राजस्थान के बांसवाड़ा में क्या बयान दिया? आज ये राजनीतिक स्तर इतना गिर चुका है कि माता और बहनों के मंगलसूत्र पे राजनीति की जा रही है। ये वो मंगलसूत्र है जो दाम्पत्य जीवन की शुद्धता का प्रतीक, उसका प्रतीक पे राजनीति करने की आवश्यकता पड़ी है। आज हिंदू मुस्लिम की राजनीति कौन कर रहा है? आज महत्वपूर्ण यह है कि मेरे 50 पन्नों के घोषणा पत्र में खुली चुनौती पंकज चतुर्वेदी जी को देता हूं, एक बार भी मुस्लिम शब्द का प्रयोग होगा तो आज के बाद डिबेट में नहीं बैठूंगा। पहली बात। दूसरी बात, आज हमारे घोषणा पत्र में कहीं विरासत टैक्स की बात की गई है क्या? आज देखिए, इनके जयंत सिन्हा 2014 से 2019।
अजय जी, अजय जी सुनिए, मैं आपके पास लौट रहा हूं। एक बड़ी खबर, एक बड़ी खबर इस वक्त आ रही है, आप अपनी बात रखिएगा, पूरी करिएगा, आपकी बात यहीं या इसके बाद कंटिन्यू कीजिएगा। सुनिए तो सही सर, आपकी बात कंटिन्यू कीजिएगा। मेरे पास मेरी सहयोगी मौजूद हैं और वहां कांकेर में मौजूद हैं, जहां वोटिंग इस वक्त तीन बजे तक का समय था और वहां वोटिंग समाप्त हो चुकी है। अब वहां का अपडेट जो है वो ममता से ले लेते हैं। ममता जी, जानकारी दीजिए।
बिल्कुल देखिए, चारमा में इस वक्त मौजूद है और उत्तर बस्तर जो बस्तर का प्रवेश द्वार माना जाता है। और पूरे अगर हम बात करें तो आ, कांकेर जो लोकसभा है वहां पर तीन बजे तक की ही वोटिंग जो है वो थी। और आप देख सकते हैं कि ये जो बाहर का जो दरवाज़ा है हम आपको दिखाना चाहेंगे जहां से वो बंद कर दिया गया है, क्योंकि तीन बजे तक ही जो मतदाता है वो अलाउ थे। और वहां पर आप देखेंगे कि पुलिस के जो जवान हैं या जो सुरक्षा के जो जवान हैं वो अलर्ट हो चुके हैं और अंदर अब आना किसी को भी अलाउ नहीं है। वो गेट जो है वो बंद कर दिया गया है, जो गेट सबके लिए खुला हुआ था। अब दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो ये आप देखिए वहां पर जो लोग हैं वो तैनात हो चुके हैं, यानी कि अब किसी को भीतर आने नहीं दिया जाएगा। कांकेर लोकसभा की अगर हम बात करें तो यह ये जो इलाका है खासतौर पर अगर हम बात करें तो कांकेर लोकसभा का ये जो उत्तर बस्तर का जो पूरा इलाका एक तरह से कहलाता है। और चाहे भानु प्रतापपुर की बात करें, चाहे अगर हम बात करें अंतागढ़ की बात करें, चाहे और जो सुदूर अंचल है, ये ज़रूर है कि बालोद की तरफ अगर आप जाएंगे तो उस तरफ ज़रूर जो है पाँच बजे तक की वोटिंग कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो वोटर्स है वो वो भी हालांकि अब कम हो, हो चुके हैं। यहाँ पर जिन लोगों को वोट देना था वो वोट दे चुके हैं और इतने ही लोग जो हैं वो अब भीतर मौजूद हैं, क्योंकि अब गेट बंद हो चुका है। पहले अलर्ट कर दिया गया था, सबको ये जानकारी दी गई थी, चाहे तमाम पार्टियों के एजेंट हो उनने भी जाकर जानकारी दी थी। और इसके साथ ही अगर हम बात करें तो प्रशासन की तरफ से भी जानकारी दी गई थी। तो ये आखिरी उस पर कह सकते हैं यहाँ से congress से वीरेश ठाकुर खड़े हुए हैं, तो वहीं bjp से भोजराज नाग जो है वो मैदान में है।
कितने कि, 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 कितने प्रतिशत वोटिंग हो गई, कुछ जानकारी वहां से निकल आ, कर आप अगर दे पाए जानकारी तो।
तो जाहिर तौर पर दोनों जो प्रत्याशी हैं, बिल्कुल देखिए भीतर तो मुझे अलाउ नहीं है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करूंगी पूछने की कि आ, सर क्या आप बता सकते हैं कि कितने प्रतिशत तक के वोटिंग हुई है अभी तक के, एक अंदाजन लगभग ओवरऑल अगर हम बात करें। देखिए यहाँ की भी अगर आप बात करें तो 1148 करीबन जो है मतदाता है और 900 से ज़्यादा वोटर्स जो है वो यहाँ पहुँचे थे। ओवरऑल congress कांकेर की बात करें तो करीबन जो एक डेटा आया है वो ये कह रहा है कि 60 परसेंट के करीबन जो है वो टोटल वोटिंग परसेंटेज जो है वो अभी बताया जा रहा है।
हम्म
और इसके साथ ही अगर हम बात करें तो दूसरी तरफ अगर बात करें तो जो बचे खुचे जो वोटर्स हैं वो अभी वोट दे रहे हैं और तमाम जो जिनकी ड्यूटी लगी हुई थी आप देखेंगे कि थोड़े से रिलैक्स मोड पे अब वो नजर आ रहे हैं, क्योंकि सुबह से यहाँ पर जो है लंबी लंबी कतारें लगी हुई थी।
हम्म हम्म
और इसी तरीके से हालांकि अगर बात लोध वगैरह की बात की जाए तो वहाँ पर तो पाँच बजे तक भी वोटिंग होगी, लेकिन दूसरी तरफ बात की जाए तो ये जो पूरा इलाका है कड़कड़ाती धूप के बाद भी लोग जो है वो यहाँ पर वोट करने के लिए पहुँचे थे।
ठीक
और मोटा मोटी जो आंकड़ा अभी आ रहा है पूरा ओवरऑल कांकेर लोकसभा को लेकर तो वो सिक्सटी परसेंट के करीबन वोटिंग मानी जा रही है।
हम्म साठ परसेंट के आसपास वोटिंग अभी, हालांकि कुछ जगह ऐसी हैं जहां पर वोटिंग अभी भी चल रही है, शाम छह बजे तक वोटिंग चलेगी।
और दूसरी तरफ अगर इश्यूज की अगर हम बात करें तो शहरी
कुछ ऐसे नक्सल प्रभावित इलाके हैं जहां पर तीन बजे तक का समय है, जहां पर मौजूद हमारी संवाददाता ममता भी जानकारी दे रही थी। ममता, आप हमारे साथ बने रहिएगा। अब हम वापस हमारे मेहमानों की तरफ रुख करते हैं और फिर से मैं आ रहा हूं अजय गंगवानी साहब आपके पास, और आप ये कह रहे थे, आपकी बात को ही आगे बढ़ाइएगा, आप कह रहे थे कि हमने कहीं पर भी मुस्लिम शब्द का इस्तेमाल नहीं किया है अपने मैनिफेस्टो में, लेकिन कर्नाटक का जिक्र बार बार करती है bjp, उसका भी जवाब दीजिए।
बने रहिए बोले, बने रहिए बोले हैं, बने रहिए।
देखिए, मेरा निवेदन है, आपके कुछ प्रश्न तो जोड़ लीजिए, अगला दो मिनट मुझे निवेदन है कि कंटिन्यू बोलने का अवसर देंगे। देखिए, महत्वपूर्ण यह है कि पूरी जिम्मेदारी से congress प्रवक्ता के रूप में आपके लोकप्रिय चैनल पे दर्शकों से कह रहा हूं कि हमारे 50 पन्ने के जो पांच गारंटी, पांच न्याय और 25 गारंटी की बात है, पूरे घोषणा पत्र में एक बार मुस्लिम शब्द का प्रयोग नहीं है। दूसरी बात, हमने संविधान के आर्टिकल 39 ए, 39 बी, ये देश का संविधान कहता है कि देश की संपत्ति, देश के संसाधनों पे, देश के ओबीसी वर्ग का, एससी का, एसटी का, युवा, महिला, हर वर्ग का बराबर अधिकार है। हमारे प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी के बयान का जो तोड़ मोड़ कर माननीय मोदी जी ने पेश किया, वो बयान वर्ड टू वर्ड पढ़ देता हूं। हमारे द्वारा जो वीडियो वायरल किया गया, मनमोहन सिंह जी ने स्पष्ट कहा कि देश के संविधान के अनुसार देश के संसाधनों पे, देश की संपत्ति पे एसटी का, एससी का, ओबीसी का, ईडब्ल्यूएस वाले सामान्य वर्ग, इसके अलावा महिला, युवा, हर वर्ग का बराबर अधिकार है। देश के संसाधनों को सही ढंग से वितरण होना चाहिए। कहीं भी मुस्लिम या अल्पसंख्यक की बात नहीं की थी। ये जो बौखलाहट है, ये जो घबराहट है, ये डर है ये भारतीय जनता पार्टी और मोदी सरकार का, क्योंकि जो पहले चरण का चुनाव हुआ 102 सीटों पे, देखिए नब्बे नब्बे लाख नब्बे लाख जो वोटर्स थे भारतीय जनता पार्टी के, जो डिवोटेड वोटर्स थे, वो मोदी सरकार की गलत नीतियों की वादा खिलाफी के चलते वोट नहीं कर रहे हैं, जिसके कारण गौफलाई हुई है।
उसकी अगली लाइन नहीं पढ़ रहे हैं आप।
आज दक्षिण भारत में भाजपा साहब, उत्तर भारत में हाफ, ये यही कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी का ग्राफ है जिसका नतीजा है। देखिए मैं उस पर आ जाऊं, बांसवाड़ा में क्यों प्रधानमंत्री मोदी जी ने आज संपत्ति को मुस्लिमों को देने की बात की? मेरे घोषणा पत्र में खुली चुनौती करता हूं, हमारे जयराम रमेश जी ने भी कहा मीडिया के कि प्रधानमंत्री जिस मंच पे चाहे हम घोषणा पत्र लेकर चर्चा करेंगे। जब ये घोषणा पत्र आज पूरे देश में जो पांच न्याय और 25 गारंटियों के कारण शानदार प्रतिसाद मिल रहा है, चाहे महिला न्याय की बात हो, युवा न्याय की बात हो, या किसान न्याय की बात हो, या श्रमिक न्याय हो, या भागीदारी न्याय, ये महत्वपूर्ण है कि छत्तीसगढ़ में देखिए आपने कर्नाटक का जिक्र, कर्नाटक का जिक्र कर रहा हूं, देखिए महत्वपूर्ण कर्नाटक पे आ रहा था मैं आपकी बात कर रहा हूँ।
हम्म। कर्नाटक का भी कुछ जिक्र करिए ना। कर्नाटक, हाँ हाँ जल्दी।
देखिए एक छोटी सी बात यह है कि छत्तीसगढ़ में आदिवासी आरक्षण संबंधी जो विधेयक है बत्तीस परसेंट का, आज पंद्रह माह से मेरे भाजपा के प्रवक्ता बता दे किसके दबाव में, किसके इशारे पर राजभवन में उनके रोका गया है।
हम्म।
क्या वो नहीं चाहते कि शोषित और वंचित को अधिकार दिया जाए?
पंकज जी, पंकज जी,
यही आरक्षण संशोधन विधेयक कर्नाटक में क्योंकि भाजपा की सरकार थी तुरंत हस्ताक्षर करके साइन कर देते हैं, लेकिन छत्तीसगढ़ में क्यों नहीं करते?
सर मैंने समय दे दिया, आप कर्नाटक पे नहीं बोल रहे हैं। नहीं नहीं प्लीज, नहीं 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 नहीं, कर्नाटक पे आप नहीं बोल रहे हैं। पंकज जी, पंकज जी क्या कहेंगे?
देखिए मैं स्पष्ट कह रहा हूं, मैं आपके चैनल में स्पष्ट कह रहा हूं कि कर्नाटक में जब भाजपा की सरकार थी तो आरक्षण संशोधन विधेयक को हस्ताक्षर करके पारित किया गया, लेकिन हमारे छत्तीसगढ़ के आरक्षण संशोधन को रोक दिया गया क्योंकि इसका सीधा फायदा हमारी congress के भूपेश सरकार को मिलता था।
हम्म।
आखिर ये आरक्षण विरोधी क्षेत्र क्यों है?
पंकज जी बोलिए।
आज बिहार चुनाव के समय आरएसएस के प्रमुख स्पष्ट रूप से कहते रहे कि आरक्षण की समीक्षा करके उसको समाप्त करने का समय आ गया है।
पंकज जी की आवाज नहीं आ रही है, प्लीज थोड़ा सा ध्यान दीजिए पीसीआर।
क्यों आर्थिक और जातिगत जनगणना को रोकने का प्रयास क्यों किया जा रहा है?
पुनीत जी,
2011 के बाद 2021 में क्यों नहीं की गई? क्यों शोषित और वंचित को अधिकार देने को रोकने का प्रयास है? यह भारतीय जनता पार्टी का चरित्र आरक्षण विरोधी था, है और रहेगा। आज इनको तकलीफ क्या है? अगर देश के आर्थिक और सामाजिक संरक्षण किया जाएगा, किस वर्ग की कितनी जनसंख्या है, आर्थिक रूप से कौन कितना पिछड़ा हुआ है, उसके हिसाब से सरकारी योजनाएं, देश के संसाधन, देश की संपत्ति का सही वितरण किया जाएगा।
वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है। आप, आप नहीं, देखिए आपके दो मिनट हो गए ना सर, आपके दो मिनट हो गए ना, आप जो
क्या वर्ष
मेरा उत्तर ले लीजिए,
जहां बात चल रही है वहां आप जा नहीं रहे।
मेरा उत्तर तो ले लीजिए
मैं आप ही के पास आ रहा था सर, वो रुकने के लिए तैयार ही नहीं है, गाड़ी चले जा रही है।
सर। तो आपको, आपको रोकना पड़ेगा, उनकी डिबेट खाली congress का शो थी सर।
ठीक है पंकज जी, हाँ पंकज जी बोलिए
मैं ये निवेदन कर रहा हूं सर, मैं प्रमाण
बोलिए।
इनसे पूछ लीजिए छत्तीसगढ़ में क्यों हस्ताक्षर नहीं होता, पूछ लीजिए इनसे।
दे रहा हूं। अरे सुनो यार, सुनो बात को ध्यान से।
पांच मिनट हो गए, दूसरे की सुन नहीं रहा, दिखा रहा हूँ साहस, सुनो ध्यान से।
चतुर्वेदी जी नैतिक साहस दिखाइए, क्यों नहीं छत्तीसगढ़ में साइन हो रहा है बता दीजिए। क्यों आरक्षण संशोधन विधेयक पंद्रह मास रुका हुआ है बता दीजिए।
तो राजेंद्र सच्चर कमेटी मुसलमानों के लिए बनाई उन्होंने, लिखा है घोषणा पत्र में, कर्नाटक को रिजर्वेशन दिया, लिखा है घोषणा पत्र में, करके दिखाया।
क्यों शोषित वंचित वर्ग को अधिकार को रोकने का प्रयास किया जा रहा है?
rahul gandhi का बयान है संपत्ति के सर्वे का, और झूठ बोलते हैं बैठकर, ये झूठ पार्टी लूट पार्टी के लोग वो सुनने को तैयार नहीं है।
कर्नाटक में बुरी तरह हारने के बाद ये वोटों के ध्रुवीकरण का प्रयास न करें।
अरे तुष्टिकरण के लिए बांट दोगे भारत को, बांट दोगे तुष्टिकरण के लिए भारत को।
आज मोदी के चेहरे पर चुनाव लड़ा ना कर्नाटक में। आज ये बजरंग बली पे राजनीति, कभी धर्म पे राजनीति, कभी जाति पे राजनीति, ये बांटने और काटने की राजनीति बंद कीजिए।
यही यही सिखाया rahul gandhi ने ये संपत्ति लूटो, संपत्ति लूटो और rahul gandhi और सोनिया गांधी को दे दो। अरे गांधी परिवार की संपत्ति है क्या?
पहले चरण के चुनाव में हार के बाद आप बौखलाए हुए, इसीलिए वोटों के ध्रुवीकरण के इस प्रकार का प्रयास किया जा रहा है।
तो कोई भी लूट के ले जाएगा। घर का घर का राज चल रहा है कि जिसकी मर्जी वो चलाएगा, कि संपत्ति लूटो लूट के दे दो, तुष्टिकरण कर दो, शर्म नहीं आती। उत्तर दो कर्नाटक पर, सच्चर कमेटी करेंगे, लिखा
अरे कहा है ये चतुर्वेदी, झूठ मत बोलिए चैनल में बैठ के।
ध्रुवीकरण, तुष्टीकरण,
हमारे घोषणा पत्र में
देना चाहिए।
हिंदू मुसलमान,
कहा है?
बांटा देश को,
हमारे घोषणा पत्र में कहीं
मंगलसूत्र,
ओबीसी के अधिकार छीन रहे हो,
संपत्ति का वितरण है क्या?
ये सब शुरू हो चुका है। ठीक है, ये सब चल रहा है।
ये मंगलसूत्र में
अधिकार छीन रहे हो ओबीसी के,
राजनांदगांव जा रहे हैं हम इस
राजनीति करते हैं,
आरक्षण
बीच।
देश की माताओं बहनों की
नहीं नहीं नहीं, प्लीज
मनमोहन सिंह ने खुलेआम कहा
मंगलसूत्र में
प्लीज, ऐसे नहीं
था
राजनीति कर रहे हैं।
होती ना चर्चा। राजनांदगांव आप, आप रहिए,
ये क्या प्रधानमंत्री की गरिमा के
अधिकार, अरे क्यों बांट रहे हो मुसलमानों को देश?
आप दोनों रहिए मेरे पास, मेरे साथ। राजनांदगांव चलते हैं। टफ फाइट, बड़ी फाइट यहां पर हो रही है और राजनांदगांव का क्या वोटर कह रहा है, उसके दिमाग में क्या है, किस चीज को लेकर वोट किया जा रहा है, कितना वोटिंग परसेंटेज है। हमारे साथ राकेश हमारे सहयोगी जुड़े हुए हैं। राकेश, जानकारी दीजिए। राकेश, आप सुन पा रहे हैं? राकेश तक आवाज नहीं पहुंच पा रही है। इस बीच वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनके पास भी चलते हैं। सर, ये जो अभी चुनाव जो चल रहा है इसमें बहुत सारे मुद्दे आए। शुरुआत में मुद्दे कुछ और थे, दूसरे चरण के बाद मुद्दे बदल गए। अब मंगलसूत्र की बात हो रही है, अब संपत्ति के सर्वे की भी बात हो रही है, अब संपत्ति को मुसलमानों को देने की भी बात हो रही है, अब ओबीसी के आरक्षण को छीनने की भी बात हो रही है, और अब कहा जा रहा है कि ये जो है मुस्लिम लीग की छाप इसमें नजर आ रही है congress के घोषणा पत्र में। congress लगातार टारगेट भी हो रही है bjp की तरफ से। क्या कहेंगे, ये चुनाव कहां जा रहा है या कहीं ले जाया जा रहा है इस चुनाव को? कैसा चल रहा है चुनाव देश में, थोड़ा बताइए सर।
रहा है, क्योंकि जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी, माननीय नरेंद्र मोदी जी, उनकी टीम, IT cell चीज़ों को ज़मीन तक ले जाने में सक्षम रहती है, वो वैसा कर रहे हैं और करना चाहिए। राजनीति में ये सब चलता है, जायज़ है, क्योंकि सत्ता ही सर्वोच्च होती है चीज़। देखिए, जिस तरह से माननीय नरेंद्र मोदी जी या rahul gandhi जी के बीच में जो संवाद चल रहा है, मैं एक पत्रकार के नाते ये कह सकता हूँ, ये दोनों तरफ से जो संवाद हो रहा है वो उचित नहीं है।
आदर्श आचार संहिता का सीधा सीधा उल्लंघन है, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का उल्लंघन है। और माननीय rahul gandhi जी ने जिस तरह से माननीय प्रधानमंत्री जी को लेकर जो टिप्पणियां की हैं वो असंसदीय हैं, संसदीय कतई नहीं है। उनको इन सब बातों से बचना चाहिए क्योंकि वो देश के प्रधानमंत्री हैं। लेकिन माननीय नरेंद्र मोदी जी भी जिस तरह से अपनी बात करते हैं कि वो धार्मिक बात करने लगे हैं, वो मंगलसूत्र की बात कर रहे हैं, तो ये भी उचित नहीं है। क्योंकि मैं एक पत्रकार के नाते पिछले तीन दशकों से इस राजनीति की रिपोर्ट कर रहा हूं, चुनाव की। मैं देखता हूं कि प्रधानमंत्री जैसा पद पर बैठा हुआ व्यक्ति वो नीतिगत बात करता है, वो राष्ट्र की बात करता है, वो पूरे देशव्यापी लोगों को जोड़ने की बात करता है, ना कि एक वर्ग विशेष को टारगेट करने की बात करते हैं। तो आप अपने दस साल का जो आपका कार्यकाल है, मैं कह सकता हूं बहुत प्रामाणिकता के साथ में कि उनके नेतृत्व में भारत में बहुत विकास हुआ है, सब जगह तरक्की हुई है, लेकिन और भी तरक्की होना बाकी है।
हम्म हम्म ठीक, हाँ
तो आप वो बात कीजिए, आप अपनी विचारधारा।
हाँ, उसी हाँ उसी पर बात कीजिए। आप ये कह रहे हैं उस पर बात कीजिए। मैं आपके पास आऊंगा सर। डिप्टी सीएम राजेंद्र शुक्ल जो हैं वो इस वक्त रीवा में जहां पर वोटिंग है वहीं।